सुनना अभी बच्चों, रिएजेंट जो होते हैं ना, रिएजेंट जो होते हैं ना, रिएजेंट जनरली दो तरह के होते हैं। एक होता है बच्चों इलेक्ट्रोफाइल, इलेक्ट्रोफाइल थोड़ा फास्ट पढ़ा रहा हूँ, ठीक है ना, इलेक्ट्रोफाइल होता है बच्चों, दूसरा होता है बच्चों न्यूक्लियोफाइल। यार रिएजेंट तो एक ही होता है ना, देखो ए भी रिएजेंट है, मान लो ये मेरा, मान लो ए और बी मेरा ये रिएजेंट है टोटल एक। अब इसके अंदर मान लो मेरा एक पॉजिटिव चार्ज है और दूसरा निगेटिव चार्ज है, तो जिस पे पॉजिटिव चार्ज रहेगा सिंपल इसमें मैं उसको बोलूँगा इलेक्ट्रोफाइल, और जिस पे निगेटिव चार्ज रहेगा मैं उसको बोलूँगा न्यूक्लियोफाइल। क्लियर है सबको? अभी रिएजेंट के अंदर दो पार्ट होते हैं, मैं ये बताना चाहता हूँ कि रिएजेंट के अंदर दो पार्ट होते हैं, जैसे कैटायन और आयनाइन होते हैं बच्चों, सेम रिएजेंट के अंदर दो पार्ट होते हैं, एक होता है पॉजिटिवली चार्ज और एक होता है बच्चों निगेटिवली चार्ज। जो पॉजिटिव है उसको हम इलेक्ट्रोफाइल बोलेंगे, जो पॉजिटिव है उसको हम बोलेंगे, देखो ऐसे लिख दूँ, इलेक्ट्रोफाइल बोलेंगे उसको जो पॉजिटिव है, और न्यूक्लियोफाइल बोलेंगे जो निगेटिव है। बोलो बच्चों क्लियर है सबको रिएजेंट के दो पार्ट? रिएजेंट के दो पार्ट क्लियर है सबको? मस्त, एकदम एकदम अच्छे से आप समझ लो, समझदार लोग हो, काफी खतरनाक भी हो, ठीक है ना, थोड़ी ज्यादा तारीफ कर दिया, हाँ यस बोल रहे सब खतरनाक है सर। अब देखो कुछ, देखो अब हम पहले इलेक्ट्रोफाइल पढ़ेंगे कि सर इलेक्ट्रोफाइल कौन कौन है थोड़ा बता दो। तो इलेक्ट्रोफाइल के ऊपर क्या होना चाहिए बच्चों, सबके सब बताओ। सर इलेक्ट्रोफाइल के ऊपर पहली बात तो पॉजिटिव चार्ज होना चाहिए। चलो पॉजिटिव चार्ज कौन किसके किसके ऊपर है, देखो मैं लिख दूं सर बच्चों पॉजिटिव चार्ज वाले, देखो समझना अच्छे से, एन देखो ये वाला H plus, बोलो H plus आपका कौन है बच्चों, इलेक्ट्रोफाइल है। और बताओ सर अगर क्लोरीन पे पॉजिटिव है तो ये भी इलेक्ट्रोफाइल है, डोंट वरी डरना मत, जिन पे पॉजिटिव वो इलेक्ट्रोफाइल। सर ब्रोमीन पे भी अगर पॉजिटिव आ गया ये भी इलेक्ट्रोफाइल है। NO2 प्लस बोलो क्या है आपका, इलेक्ट्रोफाइल है। NO प्लस बोलो बच्चों इलेक्ट्रोफाइल है। और बच्चों N2 प्लस इस तरह से कुछ दिखाई दिया आपको तो ये भी आपका, ये भी आपका पूरा इलेक्ट्रोफाइल है। क्या इलेक्ट्रोफाइल समझ में आए सबको? जिन पे भी पॉजिटिव चार्ज वो इलेक्ट्रोफाइल, बात खत्म। जिन पे भी पॉजिटिव चार्ज उन पे भी वो आपके इलेक्ट्रोफाइल। लेकिन यहाँ पे आपको एक चीज नोट करके लिखनी है, नोट करके NH4 प्लस बॉन्डिंग में जिन बच्चों को बॉन्डिंग आती है, मैं चलो इसको याद रख लो फिलहाल। और H2O प्लस ये दो हालांकि पॉजिटिव है लेकिन ये नेवर इलेक्ट्रोफाइल, ये कभी भी इलेक्ट्रोफाइल नहीं होते। इन दोनों को याद कर लेना, बता रहा हूं याद करो तो कर लो, बाद में इनका एक्सप्लेनेशन आपको समय के साथ मिल जाएगा। वाटर और NH4 plus never act as a electrophile. सबको इलेक्ट्रोफाइल के एग्जाम्पल समझ में आए? पॉजिटिवली चार्ज इलेक्ट्रोफाइल, बोलो मैसेज करके बताओ सबके सब।
बोलो, जिन पे पॉजिटिव, हम्म, जिन पे पॉजिटिव वो इलेक्ट्रोफाइल, कौन छोड़ के? एन एच फोर प्लस और एच टू ओ प्लस छोड़ के। चलो बच्चों आगे बढ़ते। कुछ इलेक्ट्रोफाइल होते हैं न्यूट्रल इलेक्ट्रोफाइल। देखो इलेक्ट्रोफाइल पढ़ रहे हैं अभी, देखो इलेक्ट्रोफाइल पहले कौन से पढ़े हमने? पॉजिटिवली चार्ज, उसके बाद न्यूट्रल इलेक्ट्रोफाइल कौन से होते हैं सर? जिनके पास एम्प्टी ऑर्बिटल होती है। फॉर एग्जाम्पल बच्चों बोरॉन आप सभी को पता है, बी एच थ्री हो, बी एफ थ्री हो, इनके पास एम्प्टी ऑर्बिटल होती है। और जिनके पास एम्प्टी ऑर्बिटल होती है ना बच्चों, वो सारे के सारे आपको इलेक्ट्रोफाइल की तरह काम करेंगे। जिनके पास मान लो बी सी एल थ्री है, बी, बी आर थ्री है, चलो ये तीनों देख लो, ये तीनों के तीनों आपके इलेक्ट्रोफाइल हो गए क्योंकि इनके पास एम्प्टी ऑर्बिटल है, इनके पास एम्प्टी ऑर्बिटल है। समझ में आया सबको? बोलो बच्चों, क्लियर है सबको? जिनके पास एम्प्टी ऑर्बिटल है ये भी आपके हो गए। देखो यहाँ पे लिख दूं, जिनके पास एम्प्टी ऑर्बिटल है, एम्प्टी ऑर्बिटल, ये भी आपके हो गए, ये भी आपके हो गए बच्चों इलेक्ट्रोफाइल। दूसरे एग्जाम्पल समझ में आए इलेक्ट्रोफाइल के। पहला एग्जाम्पल जिन पे पॉजिटिव चार्ज है, दूसरा बोरॉन फैमिली के ये वाले एग्जाम्पल, ये भी आपके इलेक्ट्रोफाइल है। आगे बढ़े, बोलो यहां तक क्लियर है सबको? जिनके पास एम्प्टी ऑर्बिटल है ये आपके इलेक्ट्रोफाइल है। बोलो, अरे इलेक्ट्रोफाइल का मतलब होता है कि इलेक्ट्रॉन ले सकते हैं, ठीक है ना। फॉर एग्जाम्पल इनके पास अगर एम्प्टी ऑर्बिटल है, मान लो ये बी एस, मान लो कोई न्यूक्लियोफाइल है जिसके पास इलेक्ट्रॉन है, तो ये अपने इलेक्ट्रॉन इस इधर डोनेट कर सकता है ना, यानी कि ये वाला आपका एक्ट कर रहा है इलेक्ट्रोफाइल की तरह। समझ में आया अभी? क्योंकि ये न्यूक्लियोफाइल इसके ऊपर अटैक करेगा। समझ में आया सबको? मैं बाद में ये सब चीजें पढ़ाऊंगा, लेकिन अभी तक मैंने दो चीजें पढ़ाई। सबसे पहली, जिन पे पॉजिटिव चार्ज है वो सारे के सारे इलेक्ट्रोफाइल है बच्चों। दूसरी बात, जो भी न्यूट्रल है, मान लो बोरॉन ले लेते हो, जिनके साथ भी बोरॉन है वो सारे के सारे इलेक्ट्रोफाइल है। और एल्यूमिनियम भी बोरॉन फैमिली का है, A L C L three, दिख रहा है सबको, ये भी आपका इलेक्ट्रोफाइल है। उसके साथ सुनना, उसके बाद सुनना, जो भी आपके ये वाले चीज दिखेंगे ना, कौन सी वाले देखो, आपको पता है आयरन के पास एम्प्टी ऑर्बिटल होती है, F E C L two हो या F E C L three हो, बच्चों ध्यान देना, Z N C L two हो, यहाँ पे देखना। उसके बाद मैं लिख दूं S N C L two, बच्चों ये वाली चीज देखो, ये दिख रहे हैं सबको, C L two, C L three, C L two, C L two, C L three, C L three, ये सारे के सारे इलेक्ट्रोफाइल है। याद रखना इनके पास भी ऑर्बिटल खाली होती है। ये एग्जाम्पल आपको एक बार देख लेने, ये इलेक्ट्रोफाइल की तरह काम करेंगे, ये इलेक्ट्रोफाइल की तरह काम करेंगे। बोलो अब क्लियर है सबको इलेक्ट्रोफाइल कौन कौन से इलेक्ट्रोफाइल हो गए?
कौन कौन से इलेक्ट्रोफाइल हो गए जल्दी बताओ। जिनके पास एम्प्टी ऑर्बिटल वो सारे के सारे इलेक्ट्रोफाइल हो गए। देखो empty orbital, empty orbital, empty orbital, empty orbital, इन सबके पास एम्प्टी ऑर्बिटल है, ये सारे के सारे आपके इलेक्ट्रोफाइल की तरह काम करेंगे। मैं एक बार बता दूं आप सभी को, देखो एक मिनट, हाँ मैं आपको बता दूं इलेक्ट्रोफाइल कौन कौन से होते हैं, और बता दूंगा, रुक जाओ, और भी बताऊंगा मैं। सबसे पहले तो मैंने पढ़ाया जिन पे पॉजिटिव चार्ज है, उसके बाद जिनके पास ऑर्बिटल खाली है, ऑर्बिटल, एम्प्टी ऑर्बिटल, और तीसरे भी बताऊंगा मैं। फॉर एग्जांपल देखो यहाँ पे एग्जांपल लिख दूं मैं C L two B R two, ये भी आपके इलेक्ट्रोफाइल है, याद रखना इनको। उसके बाद A L C L three, F E C L three, B C L three, B F three, उसके बाद S N C L two, Z N C L two. बच्चों ये सारे के सारे आपके इलेक्ट्रोफाइल हो गए। सी एल टू और बी are to भी आपके इलेक्ट्रोफाइल है, don't worry, बाद में एक्सप्लेन कर दूंगा वक्त आने पर। पॉजिटिव चार्ज कौन कौन से बोलो, N O plus, N O two plus, H plus, उसके बाद बोलो, उसके बाद जो भी प्लस वाले, ठीक है ना, ये आपके हो गए। लेकिन कौन छोड़ के बच्चों, एन एच फोर प्लस और एच टू ओ प्लस, ये दोनों आपके इलेक्ट्रोफाइल नहीं होंगे। क्या सबको इलेक्ट्रोफाइल समझ में आए? आपके सामने सारे के सारे दुनिया भर के इलेक्ट्रोफाइल, बोलो याद हो जाएंगे बच्चों, मैसेज करो बच्चों, याद हो जाएंगे ये वाले सामने जो दिखाई दे रहे हैं सारे के सारे याद हो जाएंगे। घर पे जाके इलेक्ट्रोफाइल के बारे में अच्छे से पढ़ना अभी, मतलब जो एग्जाम्पल लिए उसके बाहर का कोई मत करना, ठीक है ना। वापस से बता दूं मैं, जो भी पॉजिटिव चार्ज वाले होते हैं, जिनके पास एम्प्टी ऑर्बिटल होती है, और सी एल टू और ये वाले। अब देखना, अब यहाँ पे देखना, अब न्यूक्लियोफाइल की तरफ चलते, सिंपल है। जिन पे पहला बात तो जिनके पास निगेटिव चार्ज है, और दूसरी बात जिनके पास लोन पेयर है, जिनके पास इलेक्ट्रॉन है ना ज्यादा, लोन पेयर और negative charge. For example O H minus, N H two minus, F minus, B R minus, C L minus. समझ में आ रहा है सबको? जिनके पास निगेटिव चार्ज है, लोन पेयर किसके पास है बताओ, लोन पेयर किसके पास है, सबके सब बताओ। सर एच टू ओ इस पे लोन पेयर है, उसके बाद बोलो एन एच थ्री नाइट्रोजन पे लोन पेयर है, एच एफ फ्लोरीन पे लोन पेयर है। यानी कि बच्चों जिन पे लोन पेयर है और जिन पे निगेटिव चार्ज है, ये सारे के सारे न्यूक्लियोफाइल की तरह काम करेंगे, ये सारे के सारे न्यूक्लियोफाइल की तरह काम करेंगे। क्या सभी को क्लियर है? अब बताओ, अब बताओ न्यूक्लियोफाइल और इलेक्ट्रोफाइल क्लियर है सबको? बोलो। अब मुझे एक बात बताओ, सुनना अच्छे से बच्चों, अब मुझे बताओ, हाँ ये बी एफ थ्री है, कौन है रे ये बी एच थ्री कौन है, सब बताओ। This is your, बोलो एक मिनट, लोन पेयर का मतलब होता है बच्चों दो, देखो लोन पेयर का सिंपल बता दो अभी फिलहाल याद रख लो। लोन पेयर का मतलब होता है कि इनके ऊपर, लोन पेयर का मतलब होता है एक लोन पेयर का मतलब होता है दो इलेक्ट्रॉन, और दो इलेक्ट्रॉन, दो लोन पेयर का मतलब होता है चार इलेक्ट्रॉन, मतलब इधर दो इधर दो। समझ में आया? अभी फिलहाल इतना ही याद रख लो, ठीक है ना। वक्त आने पर केमिकल देखो, मान लो अभी आपको जीओसी थोड़ा बहुत दिक्कत आ रही है क्योंकि आपने अभी तक केमिकल बॉन्डिंग नहीं पढ़ा, कुछ दिनों बाद मैं केमिकल बॉन्डिंग ऑनलाइन पढ़ा दूंगा, तब आपको बहुत सारी चीजें, दुनिया भर की चीजें क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। आप बस बने रहिएगा, सारी चीजें क्लियर कर दूंगा मैं, ठीक है ना बच्चों, don't worry. अब मुझे बताओ, ठीक है ना, देखो बोरॉन के पास एम्प्टी ऑर्बिटल है, और अमोनिया देखो, अमोनिया NH3, इसके पास लोन पेयर है। अब बताओ दोनों में क्या रिएक्शन होगी बच्चों? आप सभी को पता है सर लोन पेयर ये न्यूक्लियोफाइल है, सर एम्प्टी ऑर्बिटल है इलेक्ट्रोफाइल है, तो सिंपल है सर अपने लोन पेयर इसको डोनेट कर देगा और ये बन जाएगा NH3 BH3 इस तरह से। क्या सभी को समझ में आया? सभी को समझ में आया क्या चीज बनी, कैसे बनी, समझ में आया सबको? ये तो न्यूक्लियोफाइल का काम कर रहा है और ये इलेक्ट्रोफाइल का काम कर रहा है। मैसेज करो बच्चों, इलेक्ट्रोफाइल और न्यूक्लियोफाइल का कंसेप्ट सबका क्लियर है? बोलो एकदम अच्छे से बताओ। वापस से बता देता हूं, C L two, B R two और आई टू, वापस से बता रहा हूं, ये आपके इलेक्ट्रोफाइल है। वापस से बता रहा हूं, this is act as a electrophile, मैंने वापस से इसको मेंशन किया, तो बिल्कुल घबराना मत। आप बोलोगे सर क्लोरीन के पास तो लोन पेयर है, तो मैंने थोड़ी बोला लोन पेयर होना कंपलसरी है। नहीं भाई, लोन पेयर होने दो, फिर भी ये इलेक्ट्रोफाइल है। इसका रीजन मैं आपको बहुत टाइम बाद बताऊंगा, ठीक है ना। C L two B R two I two ये आपके इलेक्ट्रोफाइल की तरह काम करते हैं। आज जो भी मैंने एग्जाम्पल पढ़ा है ध्यान देना आप सबके सब। आज के लिए बस इतना ही।